हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है spoken English class, CCI English class, और आज है फिफ्थ डे। आज हम सीखने जा रहे हैं ही, she, it और सिंगुलर नाउन के साथ इज का यूज यदि मैन वर्ब ना हो। He is, she is, it is, कोई भी सिंगुलर नाउन हो तो इज. ही वह, ये मैस्कुलिन जेंडर है। He is a boy, he is a good man. She feminine gender है, she is a good girl, she is a good woman. It neutral gender है, it's my pet, it's a good pet, वह मेरा अच्छा पालतू जानवर है, it's a good pet. Singular noun जैसे Ram is a good boy, Radha is a good girl, Tommy is my pet. Singular noun के साथ हम इज का यूज करते हैं। बहुत ही इजी है। अपने लिए I am Bhupendra Sharma. एक से अधिक होने पर we are good friends, हम अच्छे दोस्त हैं, we are good friends. अब तीसरा व्यक्ति एक है, जेंट्स है, तो he is a good man, he is a good boy. She, तीसरा व्यक्ति यदि कोई महिला है, लड़की है, तो she is a good girl. It कोई वस्तु या जानवर, उसके लिए यूज करते हैं। It's a good pet, it's a dog, it's a cat, it's a good house. It का यूज मेंटल स्टेटस बताने के लिए भी करते हैं। और ही माने वह, शी माने भी वह, इट माने भी वह, और इसके साथ इसका मीनिंग यह भी होता है। जैसे it's difficult, यह मुश्किल है। It's very easy, यह बहुत आसान है। It's my opinion, यह मेरा विचार है। इस तरह से हम यह के लिए भी इट का यूज करते हैं। तो आइए हम एक छोटा सा टॉपिक लेते हैं। टॉपिक है अबाउट my family. इसमें हम इनके यूजेस कैसे करते हैं, छोटे छोटे सेंटेंसेस में आइए हम ट्राई करते हैं। सबसे पहले I am Bhupendra Sharma, मैं भूपेंद्र शर्मा हूं। We are 5 members in our family, हम अपने परिवार में 5 सदस्य हैं।
My mother in law is the head of my family. मेरी मदर इन लॉ, मेरी सासू माँ। हर नेम is, अब सासू माँ है तो शी के लिए उनका नाम, तो उसके लिए हम यूज करेंगे हर। उनका नाम है, her name is Mrs Meena ji Sharma. My wife's name is Mrs Sunita Sharma. She is a home maker. वह एक होम मेकर है। She is a home maker. My son's name is Shiva Sharma. मेरे बेटे का नाम शिवा शर्मा है। अब माई सन सिंगुलर इसका यूज किया। He is an assistant professor. वह एक असिस्टेंट प्रोफेसर है। My daughter's name is Mrs Shubham Sharma. मेरी बेटी का नाम है Mrs Shubham Sharma. She is married. वह मैरिड है। Her husband's name is Mr Abhishek Sharma. अब बेटी के महिला हुई, हर का यूज करना है। Her husband's name is Mr Abhishek Sharma. Her husband यानी he is working in Oman. वह ओमान में काम कर रहे हैं। He is a software engineer. वह एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। This is my small happy family. यह मेरी छोटी खुशमिजाज फैमिली है। इस तरह से आप भी अपने परिवार के बारे में इसी तरह के छोटे छोटे टॉपिक्स पर अपनी बात कहकर, अपने परिवार को अपने बारे में बताकर, अपने परिवार के बारे में बताकर आप इंग्लिश में और अधिक पारंगत हो सकते हैं। हमने अलग अलग टॉपिक्स लिए, आज आइए उनका प्रैक्टिकल यूज सीखते हैं। सबसे पहले हमने लिया था आई का यूज और उसके साथ आपको टॉपिक दिया था my introduction, मेरा परिचय। तो you all should prepare your own introduction. In short, I am going to give you my introduction once again. I am Dr. Bhupen Sharma. I am from Udaipur. I am a spoken English trainer. I am fond of teaching. My aim is to become a good orator. उसके बाद we का use, we are Indians, we are good friends, we are united, You सामने वाले को आप अप्रिशिएट कीजिए, you are positive, you are enthusiastic, you are so lucky, you are so hard working. आप कितने हार्ड वर्किंग हैं, बहुत हार्ड वर्किंग है, you are very hard working. सामने वाले के लिए यूज, और फिर एक से अधिक हो तो वे के लिए हम दे का यूज करते हैं। They are very interesting, they are very hard working, they are very lucky. और आज हमने सीखा ही, she, it और सिंगुलर नाउन, और इन सब के लिए हम यूज करते हैं इज का। प्लूरल नाउन होने पर हम आर का यूज करते हैं। चिल्ड्रन are generally naughty, बच्चे सामान्यतः शरारती होते हैं। My daughter is very sincere, मेरी बेटी बहुत सिंसियर है, singular noun. Ram is a good boy, Ram एक अच्छा लड़का है, सिंगुलर नाउन। आज हमने इनके यूजेस सीखे, और जैसा कि हम डेली कुछ कन्वर्सेशन टिप्स लेते हैं तो आज हम यूज सीख रहे हैं सॉरी का, यानी सॉरी इंग्लिश में एक छोटा सा शब्द है सॉरी, और इसका यूज करते हैं कोई गलती करने पर माफी मांगने के लिए। तो एडमिट your mistakes, अपनी गलती स्वीकार करें। छोटी छोटी बातों के लिए भी इंग्लिश में बोलते हैं sorry, I am sorry, I am very sorry, I am really very sorry, I can't tell you how sorry I am. इस तरह से हम सॉरी का यूज करें, माफी मांगें। जब भी कोई गलती करें, अपनी गलती हो स्वीकार कीजिए और माफी मांग लीजिए। I hope you all have enjoyed our today's lesson. We will be here at 7 o'clock in the evening every day. We are here with live YouTube and we are cordially inviting you for your comments. You can give your comments. Thanks a lot for being with me. See you tomorrow. Have a great day. Goodbye.